दोस्तो शिवलिंग के अर्थ के बारे में बहुत ही ज़्यादा confusion होता है वो confusion सिरफ इसलिए होता है क्योंकि हम हम हिंदी में बात करते हैं हमारी जो वैदिक और पुरानिक जो संस्कृती है उसमें भाषा संस्कृत होती है और संस्कृत में link शब्द का जो अर्थ है वो चिन क के रूप में होता है चिन यानि की सिंबल तो आप ऐसे कह सकते हैं कि लिंग का मतलब है सिंबल और शिवलिंग को भी हमें इसी अर्थ में ही देखना चाहिए शिव जी जो है वो महा पूरुष है और जब भी किसी महा पूरुष कर रिप्रेजेंट किया जाता है तो उसका जो महा शक्ति है जो सारी दुनिया को चलाती है और जब हम उसे रिप्रेजेंट करते हैं एक सिंबल के रूप में तो हमें एक वेदी बनानी पड़ती है एक भग बनाना पड़ता है लेकिन दोस्तों यहां भग का मतलब स्ट्री की जनेंद्री नहीं है यहां भग का अर्थ भगवान शब्द के उस भग से मिलता है जिसका मतलब है कि छे अश्वर्य यानि एश्वर्य धर्म यश लक्ष्मी ग्यान और वेराग्ये इन सबसे जो युक्त महा अश्वर्य वाली शक्ति है यानि की जो महा शक्ति है वह शक्ति जब हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक व उसे ही कहते हैं शिवलिंग